Buxar के मुफस्सिल थाने की पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर अंतर्राज्यीय 6 हथियार तस्करों को गिरफ्तार किया है। मिली जानकारी के अनुसार मुफस्सिल थाना क्षेत्र के दैतरा बाबा मंदिर के पास हथियार डिलीवरी को लेकर सभी इकट्ठा हुए थे। इस दौरान पुलिस ने उन्हें रंगे हाथों पकड़ लिया। इन सभी के पास से पुलिस ने 3 हथियार के अलावा 11 जिंदा कारतूस और 4 मोबाइल भी जब्त किए हैं। इस मामले में सदर डीएसपी गोरख राम ने कहा, इनसे गहराई से पूछताछ के बाद इस नेटवर्क से जुड़े अन्य लोगों की भी गिरफ्तारी की जाएगी।
5/22 को सुबह 7 बजे थानाध्यक्ष मुफस्सिल अमित कुमार को गुप्त रूप से सूचना मिली थी कि दैतरा बाबा के आसपास में कुछ लोग हथियार के खरीद बिक्री करने वाले हैं। इस सूचना के इनके द्वारा वरीय पदाधिकारी के सूचना दिया गया और पुलिस निरीक्षक सदर मनोज कुमार के नेतृत्व में टीम गठन किया गया और उन लोगों द्वारा त्वरित कार्रवाई करते हुए 6 अपराधकर्मी को पकड़ा गया है, जिनके पास से 7.65 mm का 2 पिस्टल, एक देसी पिस्तौल, 765 का 10 गोली, 315 बोर का एक गोली, एक मोटरसाइकिल और 4 मोबाइल बरामद हुआ है। और इस टीम में जिसमें 6 व्यक्ति का गिरफ्तार किया गया है, जिसमें साहिल सिंह माहेपुर थाना करंडा जिला गाजीपुर का है, सौरव सिंह गहमरपट्टी थाना गहमर के हैं गाजीपुर का, अभिषेक कुमार श्रीवास्तव ये हैं सिविल लाइन्स थाना Buxar, संटी यादव गहमर जिला गाजीपुर का, राहुल कुमार सिंह सिविल लाइन्स Buxar और ऋषिकेश राय हैं सिविल लाइन्स Buxar. इन 6 आदमी को गिरफ्तार किया गया।
कैसे अपराधी हैं सर ये?
ये सभी आर्म्स खरीद बिक्री के काम कर।
अब तक क्राइम हिस्ट्री क्या आई है सर इनकी?
सौरव सिंह हैं रेवतीपुर थाना कांड में, उनके विरुद्ध अभी तक आपराधिक इतिहास आया है और का हम लोग जांच कर रहे हैं।
ये यूपी और Bihar दोनों जगह अपराध करते थे क्या?
अभी उस यूपी और Bihar के दोनों लोग हैं, जगह के लोग हैं और इन लोग का हम लोग क्रिमिनल हिस्ट्री का जांच कर रहे हैं और पता चलने पर आप लोग को बताया जाएगा।
ये हथियार कहाँ से,
अभी यहाँ खरीद बिक्री करने आए थे, इसी में पकड़े गए हैं और सब हम लोग जानकारी ले रहे हैं।
किस अपराधी को लेने आए थे, कुछ बता पाए?
नहीं, अभी उसको हम लोग जांच कर रहे हैं।
कितने दिनों से ये सक्रिय थे इस कार्य में?
कितनों दिन से तो अभी फर्स्ट बार ये लोग यहाँ पकड़े गए हैं और आगे का हम लोग जांच कर रहे हैं कि पहले भी कहीं आती है तो उस पर आप लोग को हम लोग स्पष्ट बता देंगे।
गौरतलब है कि शातिर अपराधी यूपी से हथियार खरीदकर Bihar में सप्लाई करने का काम किया करते थे। गिरफ्तार अपराधियों में से एक का पुराना आपराधिक रिकॉर्ड रहा है। फिलहाल पुलिस अन्य लोगों का आपराधिक इतिहास खंगालने में जुटी है। पंजाब केसरी टीवी के लिए Buxar से संजय की रिपोर्ट।